Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी के मॉपअप राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन आज टेंथ दिसंबर 2020 से स्टार्ट हो रहे हैं। इसमें एम्स, जिपमर, सेंट्रल यूनिवर्सिटी और डीम्ड यूनिवर्सिटी की वैकेंट सीट के लिए काउंसलिंग होगी। ये आज शाम तक वैकेंट सीट डिस्प्ले हो जाएंगी। एक बार हम इसका Schedule देख लेते हैं और इसके बाद में बात करेंगे कि इस राउंड के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो ये जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे इनके टेंथ दिसंबर 2020 से स्टार्ट होकर फोर्टीन्थ दिसंबर 2020 तीन बजे दोपहर को क्लोज हो जाएंगे। ये फाइव डेज के लिए रजिस्ट्रेशन ओपन रहेंगे। इसके बाद चॉइस फिलिंग की बात करें तो इलेवेंथ दिसंबर 2020 से फोर्टीन्थ दिसंबर 2020 तक चॉइस फिलिंग अवेलेबल रहेगा। चॉइस लॉक कर सकते हैं आप तीन बजे दोपहर फोर्टीन्थ दिसंबर 2020 से लेकर के ये फोर्टीन्थ दिसंबर को रात बारह बजे तक आप इसको लॉक कर सकते हैं चॉइस को। उसके बाद में जो प्रोसेसिंग होगा रिजल्ट के लिए वो फिफ्टींथ और सिक्सटीन्थ दिसंबर 2020 को हो जाएगा और डिस्प्ले होगा रिजल्ट सेवनटीन्थ दिसंबर 2020 को, यानी सेवनटीन्थ दिसंबर 2020 को मॉपअप राउंड का रिजल्ट आ जाएगा। इसके बाद एटीन्थ से लेके 26 दिसंबर 2020 तक रिपोर्टिंग डेट रहेगी मॉपअप राउंड के लिए। उसके बाद में जो वैकेंट सीट रहेंगी, मॉपअप के बाद जो वैकेंट सीट रहेंगी वो स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए concerned deemed central university, ESIC, AIIMS और जिपमर को ये ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। ये ट्रांसफ़र होंगी 27 दिसंबर 27 से लेके 31 दिसंबर 2020 तक ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड होगा। तो ये 27 को ही ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी ये सीटें स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। अब हम इसमें बात करें eligibility के लिए तो इसमें कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं वो मैं आपको बता देता हूं। तो वो सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिन्होंने फर्स्ट और सेकंड राउंड में रजिस्ट्रेशन नहीं किया था और मॉपअप राउंड में फर्स्ट फ्रेश रजिस्ट्रेशन करेंगे। इसके बाद जिन कैंडिडेट को फर्स्ट और सेकंड राउंड में सीट अलॉट नहीं हुई थी वो सभी कैंडिडेट मॉपअप राउंड के लिए एलिजिबल हैं। थर्ड नंबर पॉइंट ये है कि जिन कैंडिडेट को फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई थी उन्होंने ज्वाइन नहीं किया और सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट नहीं किया तो वो सारे कैंडिडेट मॉपअप राउंड के लिए एलिजिबल हैं। फोर्थ पॉइंट ये है कि जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में ज्वाइन कर लिया था मगर उनकी सीट सेकंड राउंड में अपग्रेड नहीं हुई थी और सेकंड दिसंबर तक उन्होंने सीट को रिजाइन कर दिया था फर्स्ट राउंड वाली सीट को, वो सारे कैंडिडेट एलिजिबल हैं मॉपअप राउंड के लिए, उनको कोई सिक्योरिटी मनी दोबारा से डिपॉजिट नहीं करनी होगी। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि जिन कैंडिडेट को सेकेंड राउंड में सीट अलॉट हो गई और उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, वो कैंडिडेट मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन उनको सिक्योरिटी मनी दोबारा से डिपॉजिट करनी होगी। नेक्स्ट पॉइंट है, ऐसे कैंडिडेट जिनको फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई, उन्होंने ज्वाइन कर लिया, सेकंड राउंड के लिए अपग्रेड का ऑप्शन दे दिया, सेकंड राउंड में उनकी सीट अपग्रेड हो गई, लेकिन सेकंड राउंड की अपग्रेडेड सीट पर उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, तो ऐसे कैंडिडेट मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट तो कर सकते हैं, मगर उनको सिक्योरिटी फीस दोबारा से पे करनी होगी। लास्ट में इंपॉर्टेंट बात यह है कि एमसीसी के फर्स्ट और सेकंड राउंड तक किसी भी कैंडिडेट ने सीट ज्वाइन कर ली और उसका नाम एमसीसी की वेबसाइट पर पब्लिश्ड रिपोर्टेड कैंडिडेट की लिस्ट में है, तो वो कैंडिडेट अब कहीं भी काउंसलिंग के लिए एलिजिबल नहीं है, यानी कि उनकी काउंसलिंग यहीं पर स्टॉप हो चुकी है। तो ये कुछ eligibility थी, कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल रहेंगे मॉपअप राउंड के लिए। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स लिखकर पूछ सकते हैं। तो ये जानकारी थी मॉपअप राउंड के बारे में। नई अपडेट के साथ में मैं आपसे फिर मिलूंगा नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।